भादो महिना बितने के बाद बिहार में मंत्री मंडल में फेर बदल होगा बीजेपी के कुछ मंत्रियों का पत्ता साफ होगा तो कुछ नए चेहरे मंत्री बनेंगे सुत्रों के हवाले से ये बड़ी ख़बर सामने आ रही है वहीं बिहार के बोर्ड निगम के अधैक्च, उपाधैक्च और सदस्यों के नाम भी तैब हो गए है अगले सब्ता उनका नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा बीजेपी सुत्रों के मुताबिक पार्टी के रास्टी अधैक्च जेपी नड़ा ने शुक्रबार को नितिश कुमार से मुलाकात की थी इसे मुलाकात के दोरान मंत्री मंडल विस्तार और फिर बदल की चर्चा हुई सुत्र बता रहे हैं कि जेपी नड़ा ने जब नितिश कुमार से इसकी चर्चा की तो मुखे मंतरी ने कहा कि बीजेपी जब चाहे तब अपने कोटे से मंतरियों में फिर बदल कर शुक्रबार की रात जेपी नड़ा ने अपनी पार्टी के प्रमुख नेताओं के साथ बैठा की सुत्र बता रहे हैं कि बैठाक में ही नड़ा ने ये जनकारी दी कि मंतरी मंडल में फिर बदल जल्द होगा और नितिश कुमार ने इस पर सहमती जता दी है अब संभावना ये जताई जा रही है कि भादों महीना बीतने के बाद मंतरी मंडल में फिर बदल होगा मंतरी मंडल के फिर बदल में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दिलिप जैस्वाल का मंतरी पत से बाहर होनाता है प्रदेश अध्यक्स चुने जाने के कारण में मंत्री पत से इस्तिफा देंगे दिलिप जैस्वाल फिलाल भूमी सुधारे में राजस्व विभाग के मंत्री है बीजेपी सुत्रों की माने तो तीन और ऐसे मंत्री हैं जिन पर तलवार लटक रही है पार्टी ने तृत्तों को उनके कामकाज को लेकर गंभीर शिकायते मिली हैं लिहाजा उन्हें हटा कर नए चेहरों को मौका दिया जा सकता है बिहार में बोर्ड निगम का नए सीरे से गठन होना है बिजेपी और जेडियू के बिच काफी पहले ही ये समती बन गई थी कि कौन सा बोर्ड या निगम किस पार्टी के पाले में आएगा जेडियू के ओर से बोर्ड निगम के लिए नाम तैय है लेकिन बिजेपी अपने नाम नहीं तैय कर पा रही थी जेपी नड़ा ने अपने बिहार दोरे में पार्टी नेताओं से बाचीत के बाद बोर्ड निगम के लिए नाम तैय कर दिये है बिजेपी सुत्रों के मताबिक पार्टी दो दिरों के भीतर बोर्ड और निगम में अपने पोटे का नाम तैय कर ली उस सुची पर प्रदेश प्रभारी और अप्चारिक समती ली जाएगी और फिर नितिस कुमार को सौंप दिया जाएगा ऐसे में संभावना यही जुताई जा रही है कि अगले सब्ता बोर्ड निकब का गठन हो जाएगा आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिये हमारे नमबरों पर संपर